Uttarakhand BJP में हलचल मची हुई है। Congress के एक दांव ने BJP की पूरी चुनावी रणनीति ही बदल दी है। अब तक दूसरे दल के विधायकों को अपने पाले में करने का दावा करने वाली BJP के लिए अब अपना घर संभालना मुश्किल होता जा रहा है। कई विधायक बगावत की राह पकड़ते दिख रहे हैं। धामी कैबिनेट के मंत्री यशपाल आर्य तो पाला ही बदल चुके हैं, तो कई विधायक Congress नेताओं के संपर्क में बताए जाते हैं और अब Congress BJP की मुश्किलें और बढ़ाने की तैयारी कर चुकी है।
उमेश शर्मा काऊ हों या फिर Harak Singh Rawat, इनके बदलते तेवर BJP की नींद उड़ा चुके हैं। दोनों के Congress में जाने की खबरों से पार्टी चिंतित दिखाई दे रही है। उमेश शर्मा काऊ के बारे में तो यहां तक दावा किया जा रहा है कि वो Congress मुख्यालय तक पहुंच गए थे, लेकिन BJP सांसद अनिल बलूनी किसी तरह से काऊ को Congress में जाने से रोकने में सफल हो गए थे, मगर BJP विधायक काऊ अभी भी Congress के संपर्क में बताए जाते हैं। तेवर तो Harak Singh Rawat के भी तल्ख बने हुए हैं। उन्होंने तो यहां तक कह दिया कि वो विधानसभा चुनाव नहीं लड़ेंगे। इसके बाद से ही BJP के तमाम नेता उन्हें मनाने में जुटे हुए हैं। BJP अभी तक दोनों के पार्टी में बने रहने के दावे कर रही थी, लेकिन अब कहा जा रहा है कि ये दोनों नेता Congress में शामिल होने की तैयारी कर चुके हैं। Uttarakhand के कैबिनेट मंत्री Harak Singh Rawat, विधायक उमेश शर्मा काऊ और नेता प्रतिपक्ष प्रीतम सिंह एक ही फ्लाइट से दिल्ली रवाना हुए हैं। दावा किया जा रहा है कि प्रीतम सिंह काफी दिनों से इन दोनों नेताओं के संपर्क में थे। वैसे BJP की ओर से दावा किया गया है कि Harak Singh Rawat और उमेश शर्मा काऊ BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से मुलाकात करने गए हैं, लेकिन Congress विधायक प्रीतम सिंह के साथ उनकी तस्वीरें कुछ और ही कहानी बयां कर रही हैं, जिसके बाद Uttarakhand से लेकर दिल्ली तक सियासी गलियारों में हलचल तेज हो गई है। Congress नेता हरीश रावत तो यहां तक दावा कर चुके हैं कि एक दर्जन BJP विधायक Congress में आने को तैयार हैं, लेकिन हम किसी को पार्टी में शामिल नहीं करेंगे। जो पार्टी का वफादार रहेगा उसे ही मौका मिलेगा और टिकट की भी कोई गारंटी नहीं होगी। db live ki report.